Hello, good evening everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और बाकी लोगों को हमारे साथ जोड़िए। और आज हम, कल तो हमने व्यू नहीं दिया था, एक व्यू ये देखो, ये हमने स्टॉक्स की एक दे दी। हैवेल से हमारे 100% कॉन्फिडेंट ट्रेड था, जिन्होंने हमसे सीखा है हमारे क्लासेस में, उनको पता है कि ये, ये ट्रेड क्यों 100% कॉन्फिडेंट था। So this is a 100% confident trade और टारगेट भी आया, मेरे ख्याल से दोनों टारगेट आए थे हैवेल्स के। और निफ्टी को आप एक बार ध्यान से देखना, ये मेरी एक 90% प्रोबेबिलिटी वाली जोन दी थी मैंने, 11,437 की लेवल थी। ये लेवल भी थी हमारी, बट मैंने बोला था यहाँ से मैं बाय नहीं करूंगा, यहाँ से मैं सेल की देखूंगा। बट सबको पता है कि सेल हम कैसे देखते हैं, ब्लू कैंडल अगर बन रहा है तो हम सेल नहीं करते, रेड कैंडल बनता है तो हम सेल करते हैं। There is a zone given at 90% probability zone जो था हमारा 437 यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। और एक बाइंग मैंने दी थी 321 से 370, सेफ बाइंग जो थी हमारी, ठीक है, this was our safe buying. तो अगर आप nifty, bank nifty का कोई व्यू मैंने दिया नहीं था कल, तो अगर आप देखोगे 321 ये यहाँ से डायरेक्ट ओपन हुआ, और मैंने लिखा भी था वो चार्ट पे, अगर आप देखोगे I am expecting Nifty to open above 320, 11,320 है ना। तो ये ओपन ही हुआ 328 में, आइडियली दिस इज 327 यहाँ पे ओपन हुआ। और मैंने बोला था कि अगर ये 5 मिनट या 10 मिनट सस्टेन कर लेता है, which is actually this candle, ये लेवल के ऊपर 320 के ऊपर अगर ये 10 मिनट सस्टेन कर लेता है, आपको बाइंग करनी है, आपको बाइंग यहाँ पे करनी थी, यहाँ पे अगर नहीं करते तो आप यहाँ से बाइंग करनी थी। 353 से अगर बाइंग करते, देखो आप कहाँ तक लेके जाते। और हमारी जो लेवल अभी मैंने दिखाया 437 का, 437 वाज दिस, एग्जैक्टली डॉट टच किया और वहीं से गिरा। Now look at from 440 इसने दिया हमको 460, 363, 80 points, 75 points straight, not a bad one, right. 500 अगर लगाते हैं आप, 40,000 रुपीज था यहाँ पे, मतलब सॉरी 600 की क्वांटिटी लगाते तो 40,000 रुपीज था आपका, है ना, ठीक है। But anyway that that's not we are trying to discuss, but view हमारी परफेक्ट, uh, थी, uh, और, uh, जो लेवल पे बोला था उसी लेवल पे से लाया, और जो लेवल पे बोला था उस लेवल पे अगर आप बाई करते, मैंने 370 का बोला था अराउंड दिस, मतलब 50 पॉइंट की बाइंग दी थी। ये वाला हमारा कंफ्यूजिंग जोन था, तो मैंने बोला था यहाँ तक कॉन्फिडेंट बाइंग करो, इसके बाद आप ट्रेल करते तो अच्छा पैसा कमा सकते थे। Anyway that was Nifty. Bank Nifty में मेरा आज कोई व्यू था नहीं, ठीक है, बट मेरा एक ये लेवल था ब्लैक लेवल का, यहाँ से देखो यहाँ पे गिरा है दो सौ पॉइंट, सॉरी दो सौ पॉइंट के आसपास। यहाँ पे भी इसमें 40,000 रुपीज आराम से आप कमा सकते हो 500 की क्वांटिटी में अगर आप लेते, सॉरी थ्री, 300 टू 400 क्वांटिटी में आप अगर लेते हैं तो 40,000 के आसपास आपकी इनकम होती थी खाली इसमें। And this were like confident trades, right, ठीक है। एनीवे वो बात नहीं करते हम, कल की व्यू की बात करते हैं। कल की व्यू जो है एक आइडियल ट्रेड जो हमारी bank nifty की बनती है, देखो ये जो हमारी ये जो येलो लेवल्स ये वॉल्यूम बेस्ड डेटा levels होती है, ठीक है ना। तो ये और हमारी ये ब्लैक लेवल जो है वो ऑप्शन चेन बेस्ड लेवल्स होती है। तो ये दो वॉल्यूम और ऑप्शन चेन दोनों ही कॉन्फ्लुएंस लेवल पे है, समझ रहे हो आप। इसका मतलब, और ये डे का एक काइंड ऑफ सपोर्ट भी है, तो तीनों है, चार्ट पैटर्न भी है, कैंडल स्टिक भी है, और आपका दो दो लेवल भी इधर है। तो bank nifty ये जो लेवल है कल एक ये स्ट्रॉन्ग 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 सपोर्ट दे सकता है bank nifty को, which is 22,290, 22,290, which is ideally today's low अगर आप देखो। और ये सपोर्ट अगर ले लो, ये लो यहाँ पे सपोर्ट है, जो हमारी सीपीआर की एस वन है वो यहाँ पे 22,230। सो ये जो जोन बन जाती है मेरी 22,250 से 290 की जो जोन है, this zone is going to act as a very very strong support zone for me, ठीक है। तो ये जोन में कभी भी bank nifty आता है with a very high probability, number मैं नहीं दूंगा बट ले लो 70% 80% प्रोबेबिलिटी हमारी बन जाती है कि हम यहाँ से एक बाई लेंगे। ऐसी बात नहीं कि मार्केट इसके नीचे नहीं आएगा, बट उस केस में रे चांसेस रेयर है कि मार्केट इसके नीचे जाए, स्पेशली bank nifty. हम थोड़ा स्टॉक्स भी रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि हमारा व्यू सही जाता है या नहीं जाता है। तो ये जोन एक मेरी स्ट्रॉन्ग बाई जोन बन जाती है। सो 22,290, 250 टू 290, ये लेवल याद रख लेना एक बार, ठीक है। मॉर्निंग में मेरी मेरी कल जो देखो एक आइडियल ट्रेड मैं चाहूंगा कि मार्केट कैसे बिहेव करे कल, ओके। या तो मार्केट थोड़ा ओपन पॉजिटिव हो, थोड़ा मतलब bank nifty थोड़ा पॉजिटिव हो बट नीचे आ जाए, इसके नीचे ही आ जाए, 450 के नीचे आ जाए, या फिर फ्लैट ही ओपनिंग हो, ये ब्लैक लेवल के नीचे 22,500 के नीचे ओपन हो और पहला 15 मिनट में ये नीचे गिरे, यहाँ पे सस्टेन करे, फिर यहाँ पे एक बाइंग दे, रिट्रेस करे, फिर एक बाइंग दे, उसके इसमें मैं 500 पॉइंट की बाइंग लूंगा अप टू 22,700 अगेन। तो 22,290 से 22,700 विच इज अराउंड 400 पॉइंट्स की बाइंग हम आराम से ले सकते हैं। उस केस में ये जो लेवल है, ये लेवल थोड़ा सा आपको रोकेगा शायद, उसमें आपको देखना है ब्लू कैंडल बन रहा है, रेड कैंडल बन रहा है, यहां तक आप बेसिकली देख सकते हो। अगर इसके नीचे दोबारा आ गया तो आप एग्जिट कर सकते हो, फिर री एंट्री कर सकते हो। वो स्ट्रैटेजीज होती है, मतलब आपको कैसी एंट्री लेनी है इंट्राडे में एक्चुअली। बट अगर आपने बाइंग यहाँ से ली है तो आप यहाँ तक तो झेल ही सकते हो, है ना। मार्केट अगर यहाँ तक आता है you still in like 50% profit, आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के निकल सकते हो, यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के, स्पॉट की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है।
फ्यूचर और ऑप्शन की ट्रेड आपको खुद की लेनी है। इसके नीचे अगर आए, मतलब you will be safe, what I am trying to say is you will be safe. अगर आप यहाँ से बाइंग लेती हो, लेते हो, मार्केट यहाँ तक जाता है, it is very difficult for market to come down again to the same level. हाँ, ये ऐसा थोड़ा सा रिट्रेस करके फिर ऊपर जाएगा, तो वो मेरी एक कल एक आइडिया ट्रेड होगी bank nifty में कि मार्केट पहले नीचे आ जाए और फिर आइडियली ये सीधा ऊपर जाए अराउंड 400 पॉइंट्स ऊपर मिनिमम मैं देखूँगा, ठीक है। <clears throat> हमारी अपर साइड की जो एक ब्लैक लेवल है वो 20,757 की है, आप 22,800 ले लो। And 22,900 is also an psychological level, but 757 से ऑप्शन चेन तो ये बता रहा है 757 का है, ठीक है। बट, uh, आप 22,800 का लेवल लो, मोटा मोटा अगर राउंड फिगर में आपको लेना है। So 22,800 would be my upper side limit is Bank Nifty tomorrow, unless like there is some magic, right? मैं ये सिनारियो बोल रहा हूँ जब ये नीचे से ऊपर जा रहा है, ठीक है। This is the maximum limit that I am looking for tomorrow in Bank Nifty, अगर ट्रेडिंग ऐसे ऐसे होती है, ठीक है। <clears throat> नाउ दिस इज, और यही मेरी कल आइडियल ट्रेडिंग होगी अगर होनी चाहिए, मतलब ये इस तरह के सिनारियोज में मैं कंफर्टेबल रहूँगा एक लंबा बाय लेने के लिए, ठीक है। अदरवाइज मैं बताता हूँ सिनारियोज। अगर लेट्स से bank nifty गैप अप हो जाता है, गैप अप हो जाता है तो हमारे सेल जोन ये है, ये तो है ही है हमारा ब्लैक लेवल 757, एक सेल जोन हमारा इधर ही है जो अपना आर वन है सीपीआर का ना 22,690 के आसपास, 22,700 ले लो। अगर आप देखोगे वो डे की हाई भी यहाँ पे है और यहाँ से इतना बड़ा गिरा है, तो एक रिएक्शन मार्केट का यहाँ से तो आने वाला है। तो गैप अप के सिनारियो में <clears throat> bank nifty ऐसे कमजोर दिख नहीं रहा है, बट गैप अप के सिनारियो में अगर यहाँ पे सेल लेते हो ना तो ये scalping की तरह लेना मेरे भाई, scalping की तरह लेना, स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाना, मतलब 10-10 15-15 पॉइंट का डिफरेंस देके जो मिलेगा फिर उसके बाद वो भगवान की प्रसाद लेके समझ के ले लेना, वो बोनस है सब। क्योंकि अगर ऊपर से नीचे गिर रहा है ना तो दिस ब्लू लेवल 22,460, 456 है, 460 is going to act as a support. Market अगर यहाँ से गैप अप होके गिर रहा है तो ये सपोर्ट देगा, फिर ये ऊपर जाएगा, समझो। <clears throat> This is the scenario on a gap up. Now मैं ट्रेड कल कब नहीं करूँगा, मैं ट्रेड कल कब नहीं करूँगा अगर bank nifty सीधा इसके ऊपर ओपन हो जाता है और ये क्रॉस करके 930, 945 से पहले ये क्रॉस करके ऊपर बैठ जाता है, मतलब 22,770 के ऊपर अगर bank Nifty in first 15 to 20 minutes खड़ा हो जाता है, then there is no trade for me tomorrow, I will wait. उस केस में मैं ये लेवल का वेट करूँगा फॉर सेलिंग, क्योंकि यहाँ से यहाँ पे buying is only 100 points and risky buying है, this buying is risky. So मैं बाइंग नहीं लूँगा, ट्रेड नहीं हुआ तो नहीं हुआ, but I will not do trade. फिर यहाँ से एक सेलिंग का मैं कल bank nifty का देखूँगा ये, ये, ये लेवल से, ठीक है। और बीच में मेरा कोई लेवल नहीं है, ये रिस्की जोन है मेरा बाइंग के लिए। हाँ, सेलिंग में कंफर्टेबल है, बट ये भी scalping की तरह ही आएगा। This might act as a support अगर ये ऊपर से आ रहा है, ठीक है।
जैसे मैं बोला ideal trade is this, like this, retrace and go up to this. ये ट्रेड bank nifty की मेरी आइडियल है। स्टॉक्स हम देखेंगे, निफ्टी का हम देख लेते हैं। निफ्टी के बाबा देखो ये तो ऑपरेटर वाला इंडेक्स बन गया है, ठीक है। रिलायंस इसको चला रहा है, तो रिलायंस का मैंने आज ग्रुप में बोला व्यू 24,000 जाएगा, हंड्रेड, हंड्रेड पॉइंट्स और जाएगा। अब ये कल जाएगा, परसों जाएगा, गिर के जाएगा, सीधा जाएगा, I don't know, ठीक है, वो कैसे जाएगा, तो वो जैसे जाएगा निफ्टी वैसे बिहेव करेगा। कल मैं साथ निफ्टी में ट्रेड ना करो, bank Nifty would be much more comfortable for me to trade. But Nifty का आप एक चीज ध्यान रखना, कल निफ्टी का ये जो जोन है ना, this zone might act as a support. ना bank nifty अगर इतना गिरेगा ना, जैसे यहाँ से यहाँ से यहाँ तक गिरेगा, रिलायंस अगर ऊपर जा रहा है तो Nifty can only fall this much, उससे ज्यादा नहीं गिरेगा। तो मेरी निफ्टी की कल जो सपोर्ट जोन बन जाती है वो 11,400 ही है, उससे पहले ब्लैक लेवल तो है ही है 420 की। So this zone is actually support zone for me in Nifty tomorrow. Nifty मेरे लिए वीक होगा ओनली इफ 930 से पहले ये 11,363 के नीचे आ जाता है, मीन 70 पॉइंट्स ये down move they they, which looks very very rare to me. Otherwise Nifty मेरे लिए स्ट्रॉन्ग ही है कल, ज्यादा से ज्यादा ये कंसोलिडेट कर देगा, otherwise it is bullish. Okay, अब ये ब्लैक लेवल की कल की निफ्टी की कोई गारंटी नहीं है 517 की, ठीक है। एक सेल आप फिर भी scalping में ले सकते हो अगर आपको लेना है, बट अगर लेना है तो यहाँ से लो, ये आर वन से मत लेना कल, ठीक है, 500 से मत लेना, 570, 520 के लेवल से लो कि भाई ये जाएगा तो और 30 पॉइंट ज्यादा से ज्यादा ऊपर जाएगा, उससे ज्यादा नहीं जाएगा। और फ्यूचर में मत लेना, ऑप्शन में ले लेना, तो it would be much safer for you कि ये 30 पॉइंट भी अगर गया तो ऑप्शन में आपका दस, दस पॉइंट, बारह पॉइंट ज्यादा से ज्यादा 15 पॉइंट बढ़ेगा आठ द मनी वाला, राइट, उससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा, उतना तो आप लॉस झेल सकते हो, क्योंकि ये इसके ऊपर मुझे कल मुश्किल लग रहा है, 11,550 के ऊपर मुश्किल लग रहा है। दैट मीन्स आज जहां क्लोजिंग दिया है वहां से 100 पॉइंट, तो अगर सेल लेना है ना बाबा तो यहाँ से लेना, 520 से लेना, ताकि पंद्रह पॉइंट तीस, सॉरी तीस पॉइंट और एक्स्ट्रा लॉस झेल सको, नहीं तो इससे यहाँ पे सेल ले लोगे फंस जाओगे, ठीक है। सेल नहीं मिला कोई बात नहीं, कल ट्रेड मत करना निफ्टी में, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इससे पहले सेल मत लेना, 11,520 से पहले सेल मत लेना। और अगर ये नीचे आता है मॉर्निंग में और आपको प्राइस एक्शन पॉजिटिव दिखाता है तो यहाँ से आप बाई ले सकते हो, आराम से बाई ले सकते हो, मतलब 11,390, 380 ये लेवल से बाइंग ले सकते हो, ठीक है, इजिली। और ये नीचे जाएगा तो ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा अनदर 10 पॉइंट जाएगा, डेफिनेट बाइंग यहाँ से तो देगा ही देगा निफ्टी। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो उस वैसे आपको ट्रेड करना है। निफ्टी में दो ही ट्रेड है मेरे कल, यहाँ से सेल है और ये जोन से मेरी बाई है, बीच में कोई ट्रेड नहीं है, ओपनिंग के ऊपर डिपेंड करता है। हाँ ये पॉसिबिलिटीज है निफ्टी सीधा ही इधर कल ओपन हो जाए और गिरना चालू करे। हाँ उस केस में अगर मैंने ऑलरेडी बोला है यहाँ से अगर सेल मिलता है तो सेल लो, तो वो सेल ले सकते हो, इजीली ले सकते हो। सो ये दो सिनारियो में निफ्टी के सारे सिनारियोज फिट हो जाएंगे। ओके क्लियर। स्टॉक्स एक बार देख लेते बाबा। एचडीएफसी बैंक देखो गिर के ऊपर जाएगा तो डे की हाई तक जाएगा 1104 तक, तो मेरी आइडियल ट्रेड वही हो जाती है। तो मॉर्निंग में थोड़ा गिरेगा तो मजा आएगा फिर बाइंग लेन में, क्योंकि बाय ऑन डिप्स तो है HDFC bank no doubt, और एस वन से ही बाय ऑन डिप्स देगा आपको 10,080 के आसपास से देना चाहिए। और आपकी कोटक बैंक भी देखो ज़्यादा मूव नहीं करेगा, वो भी डे की हाई तक मैक्सी जाएगा, तो नीचे जा नीचे आके जाएगा डे की हाई तक तो मजा आएगा, ठीक है। अदरवाइज सेल ऑन राइज तो है ही हमारा लेवल से। आईसीआईसीआई बैंक, आईसीआईसीआई बैंक थोड़ा कंसोलिडेट करेगा तो मेरे को मजा मजा आएगा, मतलब पहले ऐसे जाए, ऐसे करे, ऐसे करे, इसी लेवल के आसपास अगर घूमे, दैट मीन्स 374 से 367 के बीच में अगर वो घूमे आईसीआईसीआई बैंक, तब मजा आएगा। जो मेरी व्यू है वो व्यू परफेक्ट बनेगी, क्योंकि ये क्या है कि देता तो वाइल्ड मूव देता है, तो नहीं तो नहीं देता, बैठ जाता है, ठीक है ना। तो कल मैं चाहूंगा ये कंसोलिडेट कर दे so that other stocks can take control in bank Nifty. Axis bank तो भाई फायर है, एक्सिस बैंक फायर है, यही bank nifty को कल ऊपर लेके जाएगा, थोड़ा गिरेगा। This is buy on dips, very clear buy on dips, no doubt in this, ठीक है। तो देखो स्टॉक्स का भी व्यू वही बोल रहा है, रिलायंस एचडीएफसी देखेंगे, ये ऐसा होगा ना बाबा तो थोड़ा ट्रेडिंग हमारा मस्त हो जाएगा कल, मस्त एकदम 400 पॉइंट लेके जा सकते हैं, ठीक है। बाकी स्टॉक्स देखते हैं, निफ्टी में कल मैं ट्रेड नहीं करूंगा। रिलायंस का एक बार देख लेते हैं, रिलायंस ऑलरेडी मैंने बोला है this will should go to 2409, 2409 किधर है, ये बहुत ऊपर है या नहीं, ये 2381 है, 24, हाँ ये आर वन आर टू के बीच में एक बार जाना चाहिए। अब कल जाएगा परसों जाएगा मुझे नहीं पता। ये भी देखो, ये भी गिरेगा ना, ये भी गिरेगा अगर यहाँ पे ओपन होके फ्लैट ओपन होके गिरता है, ये भी बाई ऑन डिप्स है। बाई ऑन डिप्स मतलब बाबा यहाँ से, ठीक है। तो व्यू तो हमारा सही है, एचडीएफसी खाली बच गया, एचडीएफसी मैंने देखा नहीं था दिन भर। एचडीएफसी थोड़ा कंफ्यूजिंग है मेरे को, एचडीएफसी ओपनिंग के ऊपर डिपेंड करता है। आईसीआईसीआई बैंक के जैसा भी इसको भी मैं चाहूंगा कि थोड़ा कंसोलिडेट करे। 10 सेकंड बचे हैं, चलो बता दिया, जो भी क्वेश्चन है ग्रुप में पूछो। जय माता दी, गुड नाइट, ठीक है, थैंक यू।